हलो दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे सहर के सबसे पत्रिष्टित अपार्टमेंट जेमनी अपार्टमेंट के बारे में बताना चाहूंगा जो अभी तक आपने इस चर मेडिकल रोट मुगलहा मेश्टित जेमनी अपार्टमेंट के बारे में आप लोगों ने अभी तक अधिकतर लोग अभी तक बाहर से ही इसके बारे में जाना होगा या देखा होगा लेकिन आज हम आप लोग के बीच में इस अपार्टमेंट के बीच में कितनी सुविधाओं से युक्त कितनी इसमें सुविधाएं हैं इसमें 3BHK कैसे अपार्टमेंट के अंदर इस कैसे इसकी ड्राइंग है कितनी अच्छी इसकी सजावट है और इसकी सुन्दरता बेमि वाइंग आज माई आपको पूर्ए तरीके से इसके अंदर के सभी कमरों को मैं आपको दिखाओंगा चलियए चलते हैं तो आगे माँ आपको दिखाता हूं, कि इस तरीव यज के भी में क्या-क्या है आपके शुपधा है इस में किस ट्राइब के रूम है, is में कमरे है, थ्री भीरच के अपार्टमेंट में, आप इसको देखने के बाद, पुरी तरीके से जान सकती हैं, उसकी खुपशूर्ती को जान सकते हैं, चलते हैं अंदर तौप इसका में डॉर कुलते हैं, आये चलते हैं अंदर और आपको हम सच competitive मिश्राइब के दिए सब्सक्राइब क्राइब कमद्ध आप तक घ no सजावट है यह परärtा यह और यह यह देखिए यहां पर इसप yang इसमें लगा हुआ है, यहां पर इसकी सुन्दर्टा कितनी अच्छी है, आपके देख सकते हैं आपके TV, वाइल टीवी जो कि कितनी अच्छी से लगे हुए है, यह आपका मेन डोर था जो आपने इंट्री किया भी पर यहां पर, मैं आपको पूरी तरीकी से चाओ तरब भु कि मा के दिखा रहा हूं कि आगे बड़ रहा हूं कि यह देखी आगे बढ़ता है ट्रया अunt यहाप खाना खा सकते हैं यह कि लिए घ्टो के लिए श्टड़ी रूम है यह देखिए है यहां पर पहला रूम जैने है पहले इंट्री कड़ते हुए पहला रूम है आपका यहां पर पूजा रूम भी यहां पर यह देखिए यहां पर जो है बेडरूम है देखिए यह कितनी सुवधाओं से युग yaँ अपि कि इतनी अच्छी है कि बोची कि कितनी सुवधाओं से यूगत है हर सुवधाँ अपि है tas कि मैं आप से हैं दूस्य से देख सकते हैं क्या क्या है यह देखिए डाइनिंग रूम यहां पर आपको चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है यहां पर बेट के पास आप चार्जिंग भी कर सकते हैं यहां पर आपको जाने की जरूवत नहीं है यहां पर यहां पर आराम से गात में अपना चार्जिंग देखिए बेट के इसी खा छेहां पर देख सकते हैं आपे यह अज echo भूरे इस कमरे में लगा हुआ इस कमरे में में लजा सकते हैं पूरे में छड第 पर ह वेड़रूम से सब्सक्रां करते हैं कर दिखान है कि छल्या आगर चलते हैं पिर आपको दिखाते हैं कि इसे सिहestly के पगल में देखिए एक डरवाजा और दिया है। जो आपका वरामधा dell है हम पर यहां सकते हैं मैं आपको खोल के दिखा देता हूं इसके बाहर भी क्या है। देखिए इतना खुबसूरत वालकनी यह दिया हुआ है यह देखिए पूरा अपाटमेंट सारी चीजें हैं पर आप देख सकते हैं इसकी सुंदरता का लुब्त उठा सकते हैं आपको पूरी हवादार इस अपाटमेंट में यहां पर फिर आपको हम चलते हैं और भी कमरों के बारे में दिखाते हैं और कमरे दिखाते हैं इसके देखिए यह मंदर आ गए बेडरूम से अटेच यह बालकनी दिया हुआ था और यहां पर देख सकते हैं आप कमबोड वगारा दिया हुआ है यह देखिए यहां पर आपक का यह युद्धा क्या एक चोड़ यह अपने बच्चों का रुम दिया हुआ है कमबोड़ यह देखिए आप इसमें समान बगारा रख सकते हैं अपना यह देख सकते हैं आप जैसा कि सभी सुपित हाउस से युख यह कमरा देखिए आप और यहां देख सकते हैं आप इसके अटैच में ही यह आपका बात्रूम दिया हुआ है अब इसी की सटे आप देख सकते हैं इसके कमरे के सटे में ही फिर एक बालकनी दिया हुआ सेकेंड बालकनी है जो आपका यह देखेए आप इधर से भी आप पूरे अपार्टमेंट लुटित आसकते हैं यह देखिए कितना सुंदर लग रहा है अपार् dlatego यह बहारी ने है किसा बार्टिंग दिया हुआ है जैमदी अपार्ट्मेट के बार का पार्किंग है कि अपका आ कर दिखाने के बाद आपको बंढ आप 10 जैखे आपका का कि बलंड राशा हुगए आपके ही छो नहीं हो गया या इस चलते हैं इसके आप जो सब्से महत्योपुड पूर के इन अधर का कीछन रहता है म हाहां पर को लेन चलते हैं, इसकी किचन की बनावट देख सकते हैं यह बहुत ही सुभिधाओं से। इयदेखिए इस अप रका भ्रत भर्रच दने के लिए और यहाँ पर चैली है सबसे भड़ी किछन के सबसे कमरों को हवाधारमाय गया है जिस्टे कि किसी भी प्रकार आपको कि घर्मी या एंद महसूस नहीं हो सकता है आपको एज़ेजुए यह था किछन आपskा सबसे महत्य नीचे भी दिया हुआ है ड्राय जिसमें आप अपना समानमगरा रख सकते हैं चलते हैं इसी करम में आपको दो बालकनी ये तीसरे बालकनी में आपको ले चलते हैं तीसरे बालकनी में आप देख सकते हैं अती सुंदर सबसे सांदार बालकनी जो आप देख सकते हैं ग्रेन ग लगा सकते हैं जो की बहुत ही अच्छा है यह आपके आपके अक्सिजिण यूप पेड़ पौदे लगाए जाए आप देख सकते हैं यहाँ पर बाहर से यह देखिए आप इस बरामदे में बालकनी में हरे-हरे पौदे गंबले पेड़ पौदे किसी विपकार के आप लगा स के पर जाए जाए यह देखि ते कितना अच्छा करिए सुंदर सजावर्ट जो की कि आप बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद यहाँ पर दिशा को बालकनी है इस किनसरी कि र चांब है कि तो दिखिए यहां पर भी खिड़िया है जो पूरे रात में पूरे मतलब समझे स्वच हमादार अच्छी तरीके से जो है यह दिया हुआ है तो आप इस तरीके से देख सकते हैं पूरा अपार्टमेंट जो है थी भी अच्की रूम जो कि बहुत ही सुविदाओं से युक्त बनाए गया है इसके पहले मैंने आपको जेमनी अपार्टमेंट का बारी दिखाये था जो कि फिप्टी नगस का था बहुती अच्छा असोबनी है बहुती सुन्दर देखा था और आज आपको हमने इस जेमनी अपार्टमेंट के थी भी अच्के का अंदर का जो बनावर थी कमरों की वो मैंने आपको दिखाया जो कितने अच्छे है सुधाओं से युक्त है बड़े बरामदे इसमें दिये हुए हैं आप देख सकते हैं मैं आपको दूर से दिखा देख सकता है इसको यह देखिए यहां से इंट्री करते ही आप इसकी सुन्दरता को लुक्त देखिए सभी कमरों की और लंबाई चौनाई लेंथ भी बहुत अच्छा है इसका सभी सुधाओं से युक्त है प्लीज अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सेयर करें जय हिंग जय बारत